जय हिंद। बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा फॉर्म लगातार भराया जा रहा है और उम्मीद करते हैं कि आप फॉर्म भर भी चुके होंगे। लगभग छत्तीस से सैंतीस दिन का समय बचा हुआ है और उम्मीद करते हैं कि आपका तैयारी बहुत बेहतर तरीके से चल रहा होगा। नहीं, अगर थोड़ा सा भी कमी है तो इसको अभी आप बेहतर कर सकते हैं, अभी समय आपके पास है। ये वीडियो अभी आप देख रहे हैं पीछे जो चल रहा है, हमारे यहाँ प्लेटफॉर्म भिखना पहाड़ी सेंटर पटना में जो सेंटर हमारा है, यहाँ हमारा टेस्ट एक आयोजन होता है। सप्ताह में चार दिन ये टेस्ट हम लेते हैं, जिसका फिगर अभी आप देख रहे हैं। शनिवार, रविवार, मंगलवार और बुधवार को एक बजे से तीन बजे तक होता है। आज के इस वीडियो का हमारा उद्देश्य ये है कि यहाँ पर अभी हम कुछ देर के बाद यहाँ का मेरिट लिस्ट आपको दिखाएंगे कि लगभग हजार स्टूडेंट यहाँ टेस्ट दे रहे हैं और हजार स्टूडेंट में लगभग कितने मार्क्स टॉपर को आया और ओवरऑल कितने मार्क्स आ रहे हैं बच्चों को, इस पर हम चर्चा करेंगे। और ओवरऑल यही सीन आपको ओवरऑल देखने को मिलेगा, यही ओवरऑल सीन देखने को मिलेगा, क्योंकि एवरेज जब हजार स्टूडेंट के बीच ये सीन रहेगा तो समझिए कि जहां की पाँच लाख, छः लाख या सात लाख स्टूडेंट एग्जाम में बैठेंगे, इससे परे रिजल्ट नहीं होना है। एग्जैक्ट आपको आइडिया इससे आ जाएगा कि Safe Score क्या रह सकता है। आप देखेंगे इसमें कि किस तरीके से लगातार स्टूडेंट हजार के लगभग स्टूडेंट टेस्ट दे रहे हैं, इससे आपको पता चलेगा। देखिए ये अलग अलग क्लासरूम का ये सीन है हमारा, आप इसको बढ़ाते जाइए, इसमें हाँ देखते जाइए। ये बच्चे लगातार टेस्ट दे रहे हैं, लगभग हजार प्लस या हजार के लगभग स्टूडेंट हैं इसमें। और जब इसके हम रिजल्ट के बारे में आपको दिखाएंगे तो एग्जैक्ट आपको आइडिया आएगा। और हम चाहते हैं कि एक टेस्ट का पी डी एफ हम अपने टेलीग्राम चैनल, हमारा टेलीग्राम चैनल है platform by Naveen Kumar Singh, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, उस पर जो पिछला सेट है जिसका ये रिजल्ट है, ये रिजल्ट हम अपलोड कर देंगे। आप उस टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड कर लीजिएगा। उस टेलीग्राम चैनल पर हमारा इसका क्वेश्चन पेपर का पी डी एफ हम दे देंगे और उस क्वेश्चन पेपर को आप निकाल भी सकते हैं जो स्टूडेंट इस टेस्ट में पार्टिसिपेट नहीं किए हैं, दूर दराज के भी स्टूडेंट हैं, बाहर के स्टूडेंट हैं, उस क्वेश्चन पेपर को आप प्रिंट आउट निकाल करके ईमानदारी पूर्वक आप पहले टेस्ट देंगे और वन फोर्थ निगेटिव काट के अपना मार्क्स उससे निकालेंगे। और फिर हमारे इसका मेरिट लिस्ट भी हम टेलीग्राम पे दिए रहेंगे टेस्ट नंबर के साथ में।
तो आप टेस्ट नंबर इस मेरिट लिस्ट में खुद को बैठाइएगा कि आपका रैंक कहाँ पहुंच पा रहा है और इस हिसाब से खुद का असेसमेंट आप एक्चुअल कर सकते हैं। वैसे ये टेस्ट जो हमारा है ये सप्ताह में चार दिन, जैसा अभी हम बताए कि शनिवार, रविवार, मंगलवार, बुधवार एक बजे से तीन बजे सैदपुर मोड़ भिकना पहाड़ी पटना सेंटर पर हो रहा है। इसके अलावा प्ले स्टोर से जाकर के हमारे ऐप पर भी आप पहुंच सकते हैं, platform by Naveen Kumar Singh, इसी नाम से ऐप भी है, टेलीग्राम पर भी है। और और सेम टेस्ट जो ऑफलाइन मोड में चलता है इसको आप ऑनलाइन मोड में भी इस टेस्ट में भाग ले सकते हैं और मात्र आपको पचहत्तर रुपये में बीस टेस्ट में आप भाग ले सकते हैं प्राइमरी सेक्शन के लिए वन टू फाइव के लिए। और नाइन टेंथ का अलग टेस्ट होता है, वो टेस्ट सेक्शन में जाकर के आप जज कर लेंगे। लेकिन अभी हम चर्चा करेंगे रिजल्ट के बारे में कि इस टेस्ट में, यानी कि टेस्ट नंबर बारह हमारा है, bpsc teacher test number बारह, सोलह जुलाई को हमारे यहाँ ये टेस्ट हुई थी। आप देख रहे हैं कि पीयूष कुमार इसके टॉपर हैं और कुल इन्होंने छियानवे क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था। चूंकि अभी लेटेस्ट पैटर्न का हम टेस्ट ले रहे हैं पांच ऑप्शन वाला, इससे पहले जो हम चार ऑप्शन वाला टेस्ट ले रहे थे, अब दोनों में अंतर क्या रहा आप इस बात को थोड़ा सा समझ लेना है। चार ऑप्शन का जो हम टेस्ट ले रहे थे और जो वही स्टूडेंट जो चार ऑप्शन वाले टेस्ट में भाग ले रहे थे, जब पांच ऑप्शन वाले टेस्ट में भाग लेने लगे तो लगभग पंद्रह से बीस परसेंट रिजल्ट उसका डाउन हो गया। पंद्रह से बीस परसेंट मार्क्स पांच ऑप्शन के कारण उनका डाउन हुआ है। और एक चीज हम इसमें प्रयोग किए कि जैसे तीन तरह का पांचवा ऑप्शन में आपको तीन तरह का ऑप्शन दिया जा सकता है, क्योंकि अभी तक आयोग ये क्लियर नहीं की है कि किस तरह से पांचवा ऑप्शन होगा। तो इसमें तीन तरह में, जैसे पांचवा ऑप्शन जिस तरीके से हेडमास्टर वाला एग्जाम हुआ था उसमें उपरोक्त में से एक से अधिक ई ऑप्शन में या उपरोक्त में से कोई नहीं ई ऑप्शन में था। एक अभी जो करंट पैटर्न आपका चल रहा है जो उनहत्तरवीं बीपीएससी में इंप्लीमेंट होगा, तो उसमें क्या है कि तीन ऑप्शन रेगुलर है ए बी सी, चौथा ऑप्शन डी में आपका उपरोक्त में एक से अधिक, पांचवा ऑप्शन ई में उपरोक्त में से कोई नहीं। तीसरा बन सकता है कि direct A B C D regular रखे, ई ऑप्शन में से आ, निम्न में से कोई नहीं या उपरोक्त में से कोई नहीं, इस तरह का ऑप्शन दे सकते हैं दे सक दे सकता है। तो हम क्या किए कि इस तीनों ऑप्शन को इस पांच ऑप्शन वाले में सेट किए प्रश्न पत्र में, जिससे कि हर तरह का ऑप्शन का आपको अभ्यास हो जाए, अचानक कुछ भी बदलाव हो उससे आपको फर्क नहीं पड़े। इससे हम देखे और पाए कि स्टूडेंट का लगभग पंद्रह से बीस परसेंट मार्क्स में कमी आई। इस टेस्ट में अगर आप देखेंगे, हालांकि स्टैंडर्ड भी हमारा जो क्वेश्चन का रहता है एग्जाम के स्टैंडर्ड से दस से पंद्रह परसेंट हमेशा हम टफ रखते हैं, जिससे कि एग्जामिनेशन हॉल में आप कंफर्ट फील करें जब आप पहुंचे। तो आप देखेंगे कि पीयूष कुमार जो हमारा टॉपर है, छियानवे इनका राइट रहा, सॉरी छियानवे।
राइट और इक्कीस रॉन्ग। कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो एक सौ सत्रह अटेम्प्ट इन्होंने लिया, तीन क्वेश्चन इन्होंने छोड़ा और कुल इनका स्कोर नब्बे पॉइंट सेवन पाँच स्कोर रहा टॉपर का। दूसरा टॉपर हमारा नीतीश कुमार रहा, इनका कुल मिलाकर के देखिए कि दस क्वेश्चन इन्होंने छोड़ा, यानी एक सौ दस क्वेश्चन इन्होंने अटेम्प्ट लिया, इनका मार्क्स सत्तासी पॉइंट पाँच रहा। तीसरा स्थान ब्रजेश कुमार का रहा, जिन्होंने कि कुल टोटल एक सौ बीस का एक सौ बीस अटेम्प्ट लिया, इनका स्कोर छियासी पॉइंट दो पाँच रहा। चौथा स्थान सुमन कुमार का रहा, इन्होंने एक सौ चौदह अटेम्प्ट लिया, टोटल इनको बयासी पॉइंट सेवन पाँच इनका स्कोर रहा। और राकेश बनीता जिनका पांचवा स्थान रहा, ये कुल एक सौ पंद्रह अटेम्प्ट लिए और बयासी पॉइंट पाँच मार्क्स पांचवा स्थान रहा। इस तरीके से आप देखेंगे, हम नेक्स्ट नेक्स्ट करके थोड़ा सा आपको आगे बढ़ाओ, थोड़ा सा हम दिखाना चाहते हैं। ये देखिए लगातार नेक्स्ट नेक्स्ट करके लगातार ये सारे स्टूडेंट का रिजल्ट है। एक चीज हम यहाँ पर गौर किए, एक चीज हम पाए कि इस टेस्ट में लगभग चालीस टू पैंतालीस परसेंट स्टूडेंट क्वालिफाई नहीं कर पाए, यानी कि लगभग तीन साढ़े तीन सौ के लगभग स्टूडेंट इसमें क्वालिफाई, तीन सौ तीन सौ से साढ़े तीन सौ स्टूडेंट लगभग क्वालिफाई नहीं किए हजार में। आप समझ सकते हैं कि चालीस परसेंट जनरल कैटेगरी के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स है, यानी एक सौ बीस में अड़तालीस नंबर मिनिमम आपको आना ही चाहिए। अब अड़तालीस नंबर भी अगर आप नहीं लाते हैं तो ऐसे ही आप दौड़ से बाहर हो जाएंगे। दूसरा चीज आप यहाँ पर ये पाए, आपको जिस तरीके से हम रिजल्ट बताए इससे ये पाए कि जो भी टॉप फाइव स्टूडेंट था सब लगभग एक सौ चौदह पंद्रह से ऊपर अटेम्प्ट किए। हम हमेशा बोलते हैं, पिछले वीडियो भी अगर आप हम मेरा देखे होंगे, हम ये बातें लगभग चर्चा करते हैं कि जो भी आपको प्रैक्टिकली प्रयोग करना है वो अभी कर लेना है कि मैक्सिमम अटेम्प्ट लेने के बाद कितना मार्क्स हमको आता है और एक्चुअल अटेम्प्ट लेने के बाद कितना मार्क्स आता है। एक्चुअल अटेम्प्ट कहने का ये मतलब है कि जितना आप जान रहे हैं सिर्फ अगर उतना ही क्वेश्चन बनाते हैं तो कितना मार्क्स आता है, और जहां फिफ्टी फिफ्टी हैं तब भी अगर आप अटेम्प्ट लेते हैं और कुछ अपने हिसाब से कंफ्यूजन लग रहा है कि यही दो तीन में से एक होगा तब भी अटेम्प्ट लेते हैं तो कितना मार्क्स आता है, क्योंकि लास्ट मोमेंट में किसी भी तरह का प्रयोग आपके लिए आत्मघाती कदम हो सकता है। और जो भी बातें हम बोलते हैं ये पर्सन टू पर्सन अलग भी हो सकता है, भिन्न भी हो सकता है, लेकिन क्योंकि चार पर एक मार्क्स आपका कम होना है, वन फोर्थ निगेटिव है। तो अगर चार में एक भी सही हो गया बराबर हो जाएगा, दो सही हो गया तो आपको प्लस में लेके चला जाएगा। और वैसा ही भाग्य हमारा गड़बड़ रहेगा कि चार अटेम्प्ट लिए एक भी सही नहीं होगा, आप समझ सकते हैं। इसलिए अगर आपका सब्जेक्ट पर पकड़ ठीक ठाक है या सब्जेक्ट पर अच्छा पकड़ आप रखते हैं, तब अगर आप मैक्सिमम अटेम्प्ट लेते हैं तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होना है, वो आपको पॉजिटिव दौर में लेके जाएगा। लेकिन हमारा सब्जेक्ट ही एकदम कमज़ोर है तब तो आप कितना भी खाली तुक्का लगा लेंगे तो आपके साथ परेशानी हो सकती है। आपको याद होगा चेयरमैन साहब जब अपना इंटरव्यू दे रहे थे, आप पिक्चर लगाओ, चेयरमैन साहब अपना इंटरव्यू दे रहे थे तो उस समय एक बात उन्होंने बताया था कि सतही ज्ञान से काम नहीं चलेगा आपका। उनका कहने का मतलब था कि जो नॉर्मल ज्ञान आपको है, छिछला ज्ञान है या कम पढ़े हैं, काम नहीं चलेगा। जब तक सब्जेक्ट पे अच्छे से पकड़ नहीं होगा तब तक आप एग्जैक्ट मैक्सिमम स्कोर करना आपके लिए कठिन होगा। कहने का ये मतलब है कि उन्होंने पहले यह संकेत दे दिया था कि पांच ऑप्शन रहेगा, पांच ऑप्शन में से कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन रह सकता है या पांच ऑप्शन में से एक सही आंसर ढूंढने में आपको ज़्यादा परेशानी हो सकती है। चूंकि बीपीएससी एग्जाम कंडक्ट कर रही है तो इतना तो संभव ही है। तो मेरा कहना है कि हम आपको थोड़ा सा भी डराने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, हम आपको अलर्ट मोड में ला रहे हैं। और अगर आप यही एवरेज देखते हैं, आज जो हम हजार स्टूडेंट का एवरेज आपको दिखाए कि thirty percent thirty five percent student qualify नहीं कर पाए, तो यही स्थिति लगभग वहां पर होना है। तो अब आप पूछेंगे हमसे या मन में चल रहा होगा कि तो सर सेफ स्कोर क्या रह सकता है इस तरह का परिस्थिति में। तो हमारा कहना है, हमारा मानना है कि सेफ स्कोर बहुत ज़्यादा आपको घबराहट नहीं होनी चाहिए, परेशानी नहीं होनी चाहिए। लगभग आप यूं समझिए कि पाँच से साढ़े पाँच लाख या छः लाख स्टूडेंट प्राइमरी सेक्शन में अपीयर हो सकते हैं, पाँच लाख से छः लाख के बीच में। और कुल पद अगर आपका देखा जाए तो अस्सी हज़ार, उनासी हज़ार नौ सौ, अस्सी हज़ार के करीब आपका पद है। उस हिसाब से देखेंगे तो छः गुना से सात गुना लगभग आपका कंपटीशन लेवल रहना है। उसमें अदर स्टेट के भी कैंडिडेट फॉर्म भरे हैं। अदर स्टेट वाले के लिए कंपटीशन लेवल क्या रह सकता है, तो अदर स्टेट वाले कुल मिला के तेरह साढ़े तेरह हजार सीट के लिए फाइट करेंगे। और हमको लगता है कि महिलाओं की जहां तक बात करें टारगेट हमेशा अपना ऊपर होना चाहिए। टारगेट हमेशा आपको पैंसठ टू सेवेंटी परसेंट का टारगेट होना चाहिए, क्योंकि सेवेंटी परसेंट का मतलब ये होता है कि बरसत चौरासी अस्सी प्लस की बातें हम कर रहे हैं मेल के लिए, क्योंकि उतना भी बहुत ज़्यादा आपका ऊपर नहीं भागेगा। अगर मेल कैंडिडेट लगभग चौरासी पचासी का टारगेट रखेंगे तो सत्तर पचहत्तर पर आके टिकेगा। और जिस समय हमको लगता है कि उतना मार्क्स अगर आप ला पाते हैं, अगर इस तरह का क्वेश्चन पेपर रहा तो हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट होना चाहिए, दिक्कत नहीं होगी। फीमेल कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो फीमेल कैंडिडेट के संदर्भ में अगर साठ प्लस भी मार्क्स ले आते हैं इस तरह के केस में, तो हमको लगता है कि साठ से पैंसठ के बीच में आपका रिजल्ट आना चाहिए। लेकिन जब भी आपका टारगेट हो पचहत्तर अस्सी से कम का नहीं होना चाहिए, तो जाकर के आपको दस मार्क्स पे आके टिकेंगे। लेकिन अटेम्प्ट के मामले में हम हमेशा कहेंगे कि हमेशा एक सौ से ऊपर ही आपका अटेम्प्ट रहना चाहिए, एक सौ पाँच एक सौ दस से कम अटेम्प्ट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि कितना भी आप अटेम्प्ट करेंगे तो पाँच सात दस बीस गलती होना आम है, यानी कि दस से बीस गलती होना आम है। तो आप अटेम्प्ट ही अगर पचास लेंगे, अटेम्प्ट ही अगर साठ लेंगे, तो कैसे होप करेंगे कि हमारा जितना अटेम्प्ट ले रहे हैं एग्जैक्ट उतना सही ही हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत आपको महसूस हो सकती है, तो इस हिसाब से आपको मैनेज करने का प्रयास करना है। दूसरा, आपको अभी चाहिए कि लास्ट मोमेंट में एक सेट डेली बनाने का प्रयास करें। एक सेट डेली अच्छे से अच्छी बुक मार्केट से कोई ले आए। अभी हम एक बात और बता देना चाहते हैं कि एक अपना आज से या कल से बुक मिलने लगेगी पांच ऑप्शन वाला लेटेस्ट पैटर्न का। उसके बारे में थोड़ा सा हम आपको दिखा देते हैं किस तरह का बुक रहेगा लेटेस्ट पैटर्न का। देखिए, ये बीपीएससी बिहार प्राथमिक शिक्षक वॉल्यूम टू, ये अब इसको हम पांच विकल्प में कन्वर्ट कर दिए हैं और पूरा का पूरा इसमें ऑप्शन सहित जैसा पांचों ऑप्शन का रहना चाहिए हंड्रेड परसेंट उसी तरह का रहेगा जैसा एग्जाम में पूछा जाएगा। और ये साथ में एक चीज और, बीपीएससी द्वारा जारी ओ एम आर का एक प्रारूप के आधार पर एक और बुक निकाले हैं स्पेशल ओ एम आर के लिए। इसमें का मात्र तीस रुपया प्राइस है, इसमें ओ एम आर है, इस पर इस पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं रंग कर, और कंप्लीट बीपीएससी के प्रारूप पर ही ये ओ एम आर निकाले हैं। ये बुक भी हो गया पांच ऑप्शन का और ये ओ एम आर हो गया पांच ऑप्शन वाला आपका प्रैक्टिस करने के लिए। संभवतः आज शाम से आपको मार्केट में मिलने लगेगी। आप इसको अच्छे से बनाइए, प्रैक्टिस करके अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, और नहीं के बराबर इस बुक में आपको एरर मिलेगा। और अगर आप पटना रहते हैं तो आप चार दिन जो हम टेस्ट ले रहे हैं, शनिवार, रविवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार, एक से तीन, भिकना पहाड़ी सेंटर पटना में हमारे यहाँ टेस्ट देने के लिए आइए। हजार प्लस बच्चों के बीच में अपना रैंक आप देखिए, एक एग्जामिनेशन का माहौल क्रिएट होगा। और अगर पटना के बाहर रहते हैं तो इस बुक को आप मंगा लीजिए, या आपके अपने मार्केट में जरूर पहुंच जाएगी एक से दो दिन में। इसके अलावे ऑनलाइन मोड में platform by Naveen Kumar Singh app पर आप इस आ, हमारे यहाँ का प्रैक्टिस आप लगातार करते रहें, लगातार देते रहें। और चूंकि टेलीग्राम पर हम ऑफलाइन मोड का पूरा रिजल्ट देते हैं तो वहाँ से आप अपना खुद का कंपैरिजन कर लें कि अगर इतना मार्क्स आया है तो ऑफलाइन बच्चों के बीच हमारा रैंक क्या रहता। तो ये एक्चुअल स्थिति आपको जानकारी में जानकारी होगी। और इसके अलावे आपको मालूम है कि मैथ रीजनिंग का वेटेज पैंतीस से चालीस क्वेश्चन का रह सकता है और इस हिसाब से अगर आप देखेंगे मैथ रीजनिंग के वेटेज के हिसाब से प्रैक्टिस तो करेंगे ही, बाकी पेपर में भी आ, सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंस को ध्यान में रख करके लगातार एस सी ई आर टी कोशिश करें कि अपर प्राइमरी लेवल यानी कि एट्थ लेवल तक के एस सी ई आर टी के बुक से छठी से आठवीं या तीसरी से आठवीं तक के बुक को खूब अच्छे से आप देख जाएं और अप टू नाइन टेंथ यानी टेंथ लेवल तक का एन सी ई आर टी को भी आप देखें, इससे आपका क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। एक बात और हम बता देना चाहते हैं कि इस संडे को, इसका इंफॉर्मेशन भी हम अपने यूट्यूब चैनल पर कम्युनिटी में लगा देंगे, इस संडे को एक हज़ार क्वेश्चन सामान्य विज्ञान और इसके बाद पर्यावरण, सामान्य विज्ञान एवं पर्यावरण क्लास तीसरी से लेके आठवीं तक का पर्यावरण और हम, और इसके अलावा जो और आपका क्लास में जो आपका सिलेबस है तीसरी क्लास से आठवीं तक का एक हज़ार क्वेश्चन का महामैराथन इस संडे को आपको दस घंटे का लगातार चलेगा। और एक हज़ार क्वेश्चन जिस समय हम करा देंगे तो पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चन का लाभ होगा। हमको नहीं लगता है कि सामान्य विज्ञान एवं पर्यावरण से आपका क्वेश्चन छूटेगा। इसी संडे से मॉर्निंग में आठ बजे से स्टार्ट करेंगे और रात में सॉरी शाम में आठ बजे तक या सॉरी चार या पाँच बजे तक लगातार आपका चलेगा, तो उसको भी देखिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो अगर पसंद आपको आएगा कमेंट करिएगा। कुछ अगर हमसे और भी क्वेरी आप करना चाहते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, या और भी कुछ बातें आपके दिमाग में अगर चल रही होगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लिखेंगे और हम कोशिश करेंगे आपके बातों का हम जवाब देने का। इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।